हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes में। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम Mock Test No-4 देखेंगे। इसके पहले तीन टेस्ट कराए जा चुके हैं, तो आज ये फोर नंबर है। जो भी फ्रेंड्स चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो इसी तरह से हम क्वेश्चन की सीरीज़ लेके आते हैं जिसमें आपको इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मिलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने क्वेश्चन आपके सही जा रहे हैं। इसके पहले कलाकारों की वीडियो दिए गए थे, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया जाएगा, वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं और चैनल पर आप सर्च करके भी और इम्पॉर्टेंट वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। आप भी साथ के साथ क्वेश्चंस को देखिएगा और अपने आंसर नोट करते चलिए, जिससे आप लास्ट में देख पाएंगे कितने आंसर आपने सही किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पहला क्वेश्चन है, मुख्यतः इम्पेस्टो के लिए किस प्रकार का पेंट व्यवहृत होता है? Option A tempera, option B water colour, option C तैल रंग, option D acrylic. Right answer इसमें से क्या होगा? इम्पेस्टो के लिए किस प्रकार का पेंट व्यवहृत होता है? राइट आंसर ऑप्शन सी तैल रंग यानी कि oil colours. Next question, question number two है, परदाश तकनीक का प्रयोग सर्वप्रथम किस चित्रण शैली में हुआ? ऑप्शन ए अवध चित्रण शैली, ऑप्शन बी पाल चित्रण शैली, ऑप्शन सी अजंता चित्रण शैली या फिर ऑप्शन डी मुगल चित्रण शैली। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है मुगल चित्रण शैली। Next question, question number three, oil painting की तकनीकी किसने प्रारंभ की? Option A El Greco, option B Jan van Eyck, option C Peter Paul Rubens, option D Titian. Right answer option B Jan van Eyck. Oil painting तकनीक किसने प्रारंभ की थी? जॉन वान आइक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, स्थापत्य कला जिसमें आकृति सपाट धरातल से उभरकर त्रिआयामी रूप धारण करती है क्या कहलाती है? Option A graphite, option B emerging relief, option C high relief, option D low relief. तो right answer option C high relief. Next question, गढ़वाल स्कूल पहाड़ी मास्टर कोई पेंटर ऑफ नॉर्दर्न इंडिया शीर्षक पुस्तक के रचयिता कौन थे? Option A M S Randhawa, option B E V Havell, option C B N Goswami, option D Geeti Sen. Right answer option C B N Goswami. Next question, question number six है, नृवंश विज्ञान कला से आप क्या समझते हैं? यहाँ मिस्टेक हो गई है टाइपिंग में। आप क्या समझते हैं? नृवंश विज्ञान कला से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन ए आदिवासी कला, ऑप्शन बी लोक कला, ऑप्शन सी ऑप कला, ऑप्शन डी आधुनिक कला। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? नृवंश विज्ञान कला जो है ये एक आदिवासी कला है। राइट आंसर ऑप्शन ए आदिवासी कला। Next question, question number seven, Chemould art gallery किस शहर में स्थित है? Option A Paris, option B Washington, option C Mumbai, option D Chennai. Right answer option C Mumbai. Chemould art gallery जो है ये किस शहर में है? मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, महान चित्रकार एवं प्राध्यापक के जी सुब्रमण्यम का देहांत किस वर्ष हुआ था? Option A 2015, option B 2013, option C है 2016 या फिर ऑप्शन डी 2014। तो के जी सुब्रमण्यम का निधन किस वर्ष हुआ था? Right answer option C 2016। Question number nine देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा इंस्टॉलेशन सुबोध गुप्ता द्वारा निर्मित किया गया? Option A N F O, option B U F O, option C B F O, option D G F O. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, शांति निकेतन में रामकिंकर बैज किस रूप में जाने जाते हैं? ऑप्शन ए चित्रकार, ऑप्शन बी स्थापत्यकार, ऑप्शन सी मूर्तिकार, ऑप्शन डी प्रिंट मेकर। तो राइट आंसर क्या होगा? शांति निकेतन में रामकिंकर बैज जो हैं ये एक मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं। Right answer option C. Next question, question number eleven, वर्ष 1950 से 1970 के मध्य कौन सा कला अभियान अस्तित्व में आया जिसके अंतर्गत लघु एवं बृहद आकार के अमूर्त वर्ण संयंत्रों का प्रयोग हुआ? Option A minimalism, option B अमूर्त अभिव्यंजनावाद, option C pop art, option D op art. Right answer option D op art. Next question, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बहुस्तरीय परिप्रेक्ष्य का प्रयोग किस चित्रशाला में निर्मित चित्रों में देखा जा सकता है? Option A Aurangzeb, option B Samrat Akbar, option C Jahangir या फिर option D Sawant Singh. Right answer option C Jahangir. Next question, question number thirteen, भारतीय सौंदर्य शास्त्र के षडांग में लावण्य योजना से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए सामंजस्य, ऑप्शन बी वर्ण, ऑप्शन सी कांति, ऑप्शन डी आकार। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी कांति। नेक्स्ट क्वेश्चन, कला सिद्धांत से संबंधित प्रभाविता का उत्तम उदाहरण निम्नलिखित में से किस कलाकृति में देखा जा सकता है? ऑप्शन ए मरती हुई राजकुमारी, ऑप्शन बी राहुल समर्पण, ऑप्शन सी वेसांतर जातक, ऑप्शन डी कपि जातक। Right answer option B Rahul Samarpan. Next question, question number fifteen, कलात्मक चलचित्र गजगामिनी के रचयिता कौन थे? Option A Vivan Sundaram, option B M F Husain, option C Nalini Malani, option D Satish Gujral. Right answer option B M F Husain. Gajagamini के रचयिता कौन थे? M F Husain. Next question, question number सोलह, मध्य प्रदेश की प्रागैतिहासिक कालीन गुफा भीमबेटका का अन्वेषण किस पुरातत्ववेत्ता ने किया था? Option A V S Wakadkar, option B V S Sakhalkar, option C H D Gordon, option D P D Dave. Right answer option A V S Wakadkar. प्रागैतिहासिक कालीन जो गुफा है भीमबेटका, इसका अन्वेषण वी एस वाकणकर ने किया था। फ्रेंड्स, अगर आप गुफाओं का वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल पर गुफाओं का वीडियो दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन है? Option A Brijmohan Sharma, option B Vibhan Das, option C P V Rajeev Nayan, option D Nagji Patel. Right answer option C P V Rajeev Nayan. Uttar Pradesh के जो प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं इनमें से पी वी राजीव नयन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, प्रसिद्ध चित्र बनी ठणी किसने चित्रित किया? Option A Nihal Chand, option B Fattu Chand, option C Nainsukh, option D Purkhu Chand. Right answer option A Nihal Chand. प्रसिद्ध चित्र जो बनी ठणी है ये निहाल चंद के द्वारा चित्रित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, सारनाथ स्थित लायन शीर्ष यानी लायन कैपिटल किस माध्यम में निर्मित है? ऑप्शन ए जस्ता, ऑप्शन बी चमकदार पत्थर, ऑप्शन सी लोहा, option D fibre glass. Right answer option B चमकदार पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चित्रकला में सर्वप्रथम छतों पर बने चित्रों के उदाहरण किस गुफा से प्राप्त हुए? यहाँ मिसप्रिंट है, छतों होगा। भारतीय चित्रकला में सर्वप्रथम छतों पर बने चित्रों के उदाहरण किस गुफा से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए जोगीमारा गुफा चित्र, ऑप्शन बी भीमबेटका गुफा चित्र, ऑप्शन सी अजंता गुफा चित्र, ऑप्शन डी सित्तन वासल गुफा चित्र। Right answer option A Jogimara गुफा चित्र। सर्वप्रथम छतों पर जो चित्रों के उदाहरण मिले हैं वो जोगीमारा गुफा चित्रों से मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलाकारों के किस समूह ने अजंता चित्रों की अनुकृतियां तैयार की थी? ऑप्शन ए है नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, विनोद बिहारी मुखर्जी, वेंकटप्पा। ऑप्शन बी में है वेंकटप्पा, विनोद बिहारी मुखर्जी, कुलार्चर, अमित सेन। ऑप्शन सी में है नंदलाल बोस, वेंकटप्पा, असित कुमार हालदार, लार्चर। फिर ऑप्शन डी में है नंदलाल बोस, गजेंद्र नाथ टैगोर, वेंकटप्पा, ल्यूक। इनमें से राइट आंसर क्या होगा? Right answer option C Nandlal Bose, Venkatappa, Asit Kumar Haldar, Larcher. Ajanta चित्रों की जो अनुकृतियां हैं वह किन कलाकारों के समूह ने तैयार की थी? तो नंदलाल बोस, वेंकटप्पा, असित कुमार हालदार, लार्चर। 1910 ईस्वी में लेडी हेरिंगम के आमंत्रण पर बसु, नंदलाल बसु, हालदार, वेंकटप्पा, लार्चर ने अजंता भित्ति चित्रों की अनुकृतियां तैयार की थी। Next question, question number 22, minimal कला से संबंधित कृति वॉयस ऑफ फायर किसने निर्मित की? Option A Jim Thompson, option B Kazimir Malevich, option C Tony Smith, option B Barnett Newman. Right answer option D Barnett Newman. Next question, question number 23, Italian कलाकार का नाम बताइए जो चित्रकार, मूर्तिकार, स्थापत्यकार, वैज्ञानिक, इंजीनियर, साहित्यकार तथा इतिहासकार था। Option A Rubens, option B El Greco, option C Michelangelo या फिर option D Leonardo da Vinci. Right answer option D Leonardo da Vinci. Next question, क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से सही को चुनिए। ऑप्शन ए में है लेपाक्षी मंदिरों के चित्र वैष्णव धर्म पर आधारित हैं। ऑप्शन बी पाल शैली के पोथी चित्र बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित हैं। ऑप्शन सी विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्रसूत्र में छह प्रकार के रंग बताए गए हैं। ऑप्शन डी जैन शैली के चित्र दक्षिण भारत से संबंधित हैं। इनमें से सही कौन सा है? तो right answer option B Pal शैली के जो पोथी चित्र हैं ये बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित हैं। Right answer option B. Next question, question number 25, कौन सी प्रसिद्ध ऐतिहासिक मूर्ति माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित की गई? Option A Laocoon, option B John Baptist, option C Pieta, option D Hercules. Right answer option C Pieta. Pieta की जो मूर्ति है ये माइकल एंजल के द्वारा निर्मित की गई है। तो फ्रेंड्स आज के ये 25 क्वेश्चंस थे जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आने वाले एग्ज़ाम की दृष्टि से, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है, यानी कि एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी फ्रेंड्स आर्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आने वाले आर्ट एग्ज़ाम के लिए ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो रहेगा, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फ्रेंड्स मेरा उद्देश्य होता है कि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, जिससे सभी को हेल्प मिल सके और वो अपनी प्रिपरेशन कर सकें आसानी से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी इम्पॉर्टेंट वीडियो के लिंक दिए जाते हैं। बहुत सारे कलाकारों के वीडियो चैनल पर कराए गए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल पर विजिट करिए और वहां आपको बहुत सारे वीडियो देखने को मिलेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care and bye bye.